हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का टेस्ट पेपर लाइव क्लासेस में। देखते हैं एक short review about refractive error और इससे बनने वाले सारे इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज, क्या इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज बन सकते हैं वो हम देखेंगे आज की क्लास में। देखो रिफ्रैक्टिव एरर क्या है, सबसे पहली चीज तो ध्यान रहे ये सेकंड मोस्ट सेकंड मोस्ट कॉज है, सेकंड मोस्ट कॉज है ऑफ ब्लाइंडनेस का। ब्लाइंडनेस का फर्स्ट कॉमन कॉज क्या है, तो फर्स्ट कॉमन कॉज है तुम्हारा कैटरेक्ट। अगर आपसे पूछे ब्लाइंडनेस का सेकंड मोस्ट कारण क्या है, आंसर देना है हमें को if refractive error. क्या जवाब देना है, Refractive Errors, यानी आंख के अंदर होने वाले रिफ्रैक्टिव एरर कौन कौन से है। पहली चीज तो आपको ये आनी चाहिए। देखिएगा टाइप्स की अगर मैं बात कर लूं तो पहला जवाब होगा हमारा myopia, ओके। दूसरा जवाब होगा हमारा hypermetropia और तीसरा जवाब होगा हमारा प्रेसबायोपिया, प्रेसबायोपिया। नंबर फोर है astigmatism, astigmatism, ओके। तो पहली चीज तो आपको यही आना चाहिए कि रिफ्रैक्टिव एरर कौन कौन से होते हैं, तो यहां से आपके डेफिनेटली क्वेश्चन बनते हैं। पहला है हमारा myopia, इसी को हम near sightedness भी बोलते हैं। इसी को हम क्या बोलते हैं, near sightedness. हिंदी में बोलते हैं निकट दृष्टि दोष, निकट दृष्टि दोष, ठीक है। और दूसरा है हमारा hypermetropia, also known as far sightedness, और हिंदी में क्या बोलोगे, दूर दृष्टि दोष। क्या बोलोगे, दूर दृष्टि दोष। अब देखो होता क्या है, myopia हमारा क्या है, near sightedness है ना, तो myopia हेडिंग रहेगी near sightedness. देखिएगा इसमें पेशेंट को क्या होगा दोस्तों, ध्यान से सुनना, पास की चीजें क्लियर दिखाई देगी, पास की चीजें क्या होगी, क्लियर दिखाई देगी, दूर की चीजें क्या होगी, आपको क्लियर दिखाई नहीं देगी। तो ध्यान रहे इसमें पेशेंट का फार विजन लॉस होगा। अरे फार विजन क्या हो जाता है, लॉस्ट हो जाता है। क्या हो जाता है, लॉस्ट हो जाता है। ध्यान रहे ऐसा क्यों हो जाता है, क्योंकि जो इमेज बननी चाहिए थी वो इमेज आपके रेटिना पे ना बनेगी, रेटिना के सामने बनेगी, इन फ्रंट ऑफ रेटिना। कारण क्या है, कारण यह है दोस्तों, ड्यू टू जो इमेज है, इमेज कहां बनेगी, image form in front of retina, in front of retina. Retina पे अगर इमेज बनती तो आपको कोई ऑब्जेक्ट क्लियर दिखाई देता, लेकिन ये रेटिना पर ना बनके रेटिना के सामने बनेगी इमेज, क्या कहलाएगा आपका? myopia कहलाएगा। क्वेश्चन बनता है ट्रीटमेंट क्या है इसका, ट्रीटमेंट क्या है? तो ट्रीटमेंट यहां पर कॉन्केव लेंस, कौन सा लेंस, इसको करेक्ट कैसे करेगा डॉक्टर? कॉन्केव लेंस लगा देगा, है ना। Next hypermetropia, hypermetropia, in other name क्या है इसका? अदर नेम है हमारा far sightedness, far sightedness. इसमें क्या होगा? इसमें जस्ट अपोजिट होगा, दूर की चीजें क्लियर दिखाई देगी लेकिन पास की चीजें आपको क्लियर दिखाई नहीं देगी। या हम कह सकते हैं जो पेशेंट का नियर विजन है, नियर विजन क्या हो जाएगा? लॉस हो जाएगा। तो दोस्तों क्यों लॉस होगा? कारण इसका यह है ड्यू टू, अगर कारण पूछा जाए तो आंसर देना है आपको, जो इमेज है ऑब्जेक्ट की, image form form behind the retina. क्या जवाब देना है भाई? इस बार इमेज तुम्हारी रेटिना पे ना बनी, रेटिना के पीछे बनी, इसका कारण है, तो जवाब आपको देना है कि इमेज जो है वो रेटिना के पीछे बनेगी। तो साथियों अगर रेटिना के पीछे बनेगी तो फिर लेंस कौन सा लगाना चाहिए? तो ट्रीटमेंट हमेशा ध्यान रखना कॉन्वेक्स लेंस। कौन सा लेंस? कॉन्वेक्स लेंस हमें हमेशा हमें को लगाना चाहिए। कॉन्वेक्स कैसा होता है? देखो अगर मैं बात करूं बाई कॉन्वेक्स की तो इस प्रकार से दोनों तरफ से अगर उभरा हुआ है तो ये कॉन्वेक्स है। कॉनकेव लेंस की बात करें, बाई कॉनकेव लेंस की, तो अगर ये दोनों तरफ से धंसा हुआ है तो ये वाला आपका कैसा रहेगा? कॉनकेव लेंस रहेगा। नेक्स्ट Refractive Error कौन सा है भाई? नेक्स्ट है तुम्हारा प्रेसबायोपिया। ध्यान रहे एजिंग के साथ साथ जैसे जैसे एजिंग बढ़ेगी तो पेशेंट को क्या होगा, यहाँ पे ब्लाइंडनेस होता चला जाएगा। क्या होता चला जाएगा? ब्लाइंडनेस। तो मोस्ट कॉमन कॉज पूछ ले आपसे, most common cause age more than 45, सबसे ज्यादा 45 ईयर से ज्यादा अगर एज है तो धीरे धीरे ऐसे पेशेंट की आंखें कमजोर होती चली जाती है, ठीक है। और ऐसे पेशेंट के अंदर ब्लाइंडनेस का कारण बनता है तुम्हारा प्रेसबायोपिया। क्या बनता है? प्रेसबायोपिया। साथियों इसमें भी हम इसको भी करेक्ट करते हैं किससे? कॉन्वेक्स लेंस से, क्योंकि इसके अंदर ज्यादातर आपकी जो इमेज है, अधिकतर इमेज यहां पर बनती है बिहाइंड द रेटिना, रेटिना के पीछे बनती है, रेटिना के पीछे बनती है, इसलिए मोस्टली इसके अंदर इस प्रकार का एरर देखने को मिलता है, इसलिए इसको ठीक करेंगे हम कॉन्वेक्स लेंस से। लास्ट आपका है astigmatism.
क्या है? astigmatism. astigmatism को समझने से पहले पहले इस डायग्राम को देखो। देखिएगा, यह है हमारा लेंस और यह है कॉर्निया। कॉर्निया क्या करता है? लेंस अगर सामने से कोई आपकी रे आ रही है, लाइट रेज को क्या करता है, किस पे डालता है भाई? लेंस पे डालता है। अगर लेंस पे डालेगा तो आपको चीज अच्छे से दिखाई देगी। लेकिन कभी-कभी क्या हो जाता है, कॉर्निया का अबनॉर्मल कर्वेचर हो जाता है। क्या हो जाता है? Abnormal curvature. तो पहला क्वेश्चन, astigmatism है क्या? यह भी एक प्रकार का Refractive Error है, ठीक है। कारण क्या है? तो ड्यू टू, सबसे बड़ा कारण यह है एबनॉर्मल क्या हो जाना, कर्वेचर हो जाना। किसका? कॉर्निया एंड लेंस का। लेंस और कॉर्निया का अबनॉर्मल कर्वेचर हो जाएगा। मान लो ये कर्वेचर इस प्रकार अबनॉर्मल हो जाए तो अब जो लाइट रेज आएगी वो लेंस पे ना पड़ के दूर दूर फैल जाएगी। क्या हो जाएगी? इसे दूर दूर फैल जाएगी। अगर दूर दूर फैल जाएगी तो आपको इमेज दिखाई नहीं देगी। तो astigmatism क्या है? astigmatism के अंदर अबनॉर्मल कर्वेचर ऑफ कॉर्निया और लेंस की वजह से पेशेंट को दिखना बंद हो जाता है। क्या कहलाएगा? astigmatism कहलाएगा। ठीक कैसे करेंगे? सबसे बड़ा क्वेश्चन है कि इसको ठीक करते हैं। ट्रीटमेंट की अगर बात करूं तो यहां आपका जो ऑप्थेल्मोलॉजिस्ट है वो सिलेंड्रिकल लेंस की एडवाइस देता है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट एमसीक्यू। कौन सा लेंस? सिलेंड्रिकल शेप का लेंस यहां पर पेशेंट को एडवाइस दी जाती है। ठीक है, तो ये थी आपकी आज की इंपॉर्टेंट शॉर्ट नोट्स। ठीक है, मिलते हैं अगली शॉर्ट नोट्स के साथ, अगली क्लास के साथ। Thank you.